यार मतलब मानना पड़ेगा मुनव्वर ना सिर्फ एक अच्छा एंटरटेनर है, एक अच्छा दिमाग रखता है। यानी मैं क्या अल्फाज इस्तेमाल करूँ मुनव्वर के लिए मेरे पास कम है।
यार मुझे तो लग रहा था कि ये लोग कंटेस्टेंट गेम खेल रहे हैं, ठीक है, पर गेम तो बिग बॉस खेल रहे हैं।
हाँ। यार मतलब क्या गेम चलाई है यार, Archive Room का जब बोला है ना, ओह हो इंटरेस्ट बढ़ गया।
एक तो मैं यही सोच रहा था कि यार एक हफ्ता हो गया और अभी तक जो है ना ना टास्क हो रहा है ना कोई चीज़ें बोला था कि रिवील हो रही हैं।
हम्म।
फ़ोन का बोला था कि यार दम वाले घर के अंदर फ़ोन है और दिमाग वाले का पता नहीं था कि Archive Room ये ऐसे ही इसके अंदर चीज़ है। हाँ।
हाँ।
मैं सोचा था कि कुछ कर हो क्यों नहीं रहा। अब समझ आया ये जो पूरी उन्होंने रीशफलिंग की ना, उन्होंने बोला कि पहले मैं जो जहाँ बिलोंग करता है उसको वहाँ तो डाल दूँ।
हाँ। बिल्कुल।
अब आप देखें तो बिग बॉस ने खुद ग्रुपिंग कर दी है।
हम्म। हाँ।
ग्रुपिंग क्या कर दी है, उन्हें पता है कि कपल्स को उधर है, अभिषेक ईशा का चल रहा है, एक का दो के ही आपस में मिले हुए हैं।
हाँ।
जो बाकी पूरा यूट्यूबर्स का ग्रुप है उनको हम्म।
हम्म।
एक दम में कर दिया। वहाँ पे उनके साथ जो सोनिया और क्या कहते हैं सना थी उनको भी कर दिया। और जो बीच में वो थे ना कि जिनको जिनका ग्रुप नहीं था, जैसे नावेद है वो हर जगह होता था, जिग्ना जी हैं वो भी हर जगह होती थी, रिंकू जी चुप चुप सी थी, मनारा और मुनव्वर एक जगह थे, जो कि मुझे लग रहा है उनको दिल में डालना चाहिए था।
हम्म। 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 हाँ।
लेकिन जब वो Archive Room खुला तो मुझे समझ आया इनको दिमाग में क्यों डाला है।
बिल्कुल।
तो बिग बॉस ने खुद ग्रुपिंग और प्रोमिनेंट कर दी कि ये लो।
हम्म। हम बहुत हल्का समझ रहे थे और सोच रहे थे कि सब वही हो रहा है, इसमें नया क्या है, लेकिन आज का जो था एक बहुत बड़ा ट्विस्ट था और इंटरेस्ट लेवल जो बढ़ा है, मतलब मैं तो अभी से वेट कर रहा हूँ कि नेक्स्ट एपिसोड आए और क्या कुछ होने वाला है।
हाँ। बिल्कुल, मतलब उस पूरी एलिमिनेशन का स्टार्ट करते हैं, पहले दम वालों को दे दिया।
हम्म।
मैं कहा यार दम वालों को क्यों इतनी वो लिबर्टी दी जा रही है कि आप लोग चूज़ करो।
हम्म। हाँ।
वो पड़ा और सारे देख रहे दिमाग के घर में।
भाई फनी सीन तो सबसे बड़ा भूल गए, वो अरुण भैया और तहलका भाई छुप छुपा के जा रहे हैं। मतलब यार इतना डम कोई कैसे हो सकता है?
यार उनको तो नहीं पता ना कि दिमाग के घर में वो देख रहे हैं।
कैसे वो मिशन इम्पॉसिबल 007 बन के झुक झुक के जा रहे हैं, कोई सुने ना, अंदर पहुंचे इतना बड़ा पहाड़ लेके जाना है, फिर लेके फिर यूं के लेके आ रहे हैं, व्हील्स के आवाज आ रहे हैं हर तरफ।
आ, तो उनको नहीं पता था, छुपा के। हाँ हाँ, उनको नहीं पता था ना कि यार ऐसी चीज़ होगी।
और यार
वो तो फुल उन्होंने अपना दिमाग लगाया कि यार हम कुछ करते हैं ऐसा और
अबे यार सो फनी। हाँ। बस बिग बॉस ने जो ना वो हमें बोल दिया है कुछ और हम जो है वो बखूबी ये टास्क निभाएंगे और एंड में इतना बड़ा पहाड़ ले जाना पड़ गया इनको।
हम्म। बिल्कुल, तो खैर Archive Room खुल गया दिमाग वालों के लिए और अब मज़ा आएगा क्योंकि सब देख रहे होंगे, ये सबको नहीं इनको सब पता होगा कि कौन क्या बोल रहा है।
हाँ। क्योंकि सबको सब पता है। बिल्कुल। दिलों का हाल सब पीछे एक दूसरे के क्या कह रहे हैं, कौन किसकी साइड है, कौन सच्चा है, कौन झूठा है, सब सामने है।
हाँ। हाँ बिल्कुल। अब मुनव्वर को सब पता है, एक तो मुनव्वर सबसे स्मार्ट बंदा है।
हम्म।
अब जब उसको ये सारी चीज़ें नहीं पता चलेंगी ना तो वो कितना स्मार्टली खेलेगा आप सोच भी नहीं सकते।
नहीं सोच सकते यार। आपसे उसका अंदाज़ा लगाओ कि जब दिमाग वाले घर को मौका दिया गया कि आप रिप्लेस कर लें इनमें से कोई तीन, मुनव्वर ने कितनी दूर की सोची है।
हाँ।
मतलब हम तो ये समझ रहे थे कि मुनव्वर अगर नाम लेना चाहे तो एक दो जो उसको नहीं पसंद वो ले सकता था। उसने बोला इसको इसका नाम नहीं लो, इसका नाम लो क्योंकि उसको हम बाद में देखेंगे।
हाँ। हाँ, विकी को उन्होंने वो करवाया, जबकि पूरा दम वाला जो घर था, जब एलिमिनेशन का पॉइंट आता है तो किसी विकी का नाम है, सबने बोला नहीं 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 इसको सेव करो, ये नहीं।
इत, हाँ, तो इतना दूर तक कौन सोच सकता है? हम्म।
दिमाग वाले में आया सब अगेंस्ट थे, अगर नहीं विकी, हर कोई बंदे के ज़बान पे विकी विकी विकी, लेकिन फिर भी उसने उसको सेव करवाया कि यार क्योंकि स्ट्रेटजी बड़ी अच्छी चलाई।
बिल्कुल। हाँ।
मुझे जो लग रहा है ना यार कि दिमाग के घर में खानजादी है जो कि सही नहीं है और वो जो है ना जब उसको चीज़ें ऑब्वियसली जब देखेगी तो वो कितना फटा करेगी।
हम्म। बिल्कुल ऐसा ही है। वो वो डिस्ट्रक्टिव है पता है और वो एक नुकसान ये कर सकती है कि सबके बीच में क्या डिसाइड हुआ था कि भाई ये पावर सिर्फ हमारे पास है सिर्फ हमें पता होना चाहिए इसको किस तरह से यूज़ करना कोई बाहर मुझे तो लग रहा है खानजादी इमोशंस में आके या एग्रेशन में आके बता सकती है।
वो अभी छोटी छोटी बात पे कर देती है। हाँ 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 जी बिल्कुल। जब खानजादी के बारे में चीज़ें बोली जाएंगी और वो सुनेगी ना तो खानजादी तो फटेगी भाई, खानजादी फटेगी।
हाँ वो तो मुंह पे बोलेगी। वो लड़ते लड़ते वो तो बोलेगी मुंह पे कि तुमने ऐसा बोला।
हाँ जो कि मुझे उस वक्त भी लगा जब वो मुनव्वर की शायरी वगैरह हो रही होती है तो मुनव्वर बता रहा होता है कि ईशा विकी को टॉन्ट किया वो खुश होंगे खाली और आप तो अंकिता के सेव होने पे।
हाँ। विकी को जो टॉन्ट मारा था। हम्म।
तो अगर मैं होता मैं सोचता क्या इसको कैसे पता चला।
हाँ। नहीं वो इस जगह पे नहीं पहुंच पाए। वो इतने प्रेशर में थे कि नॉमिनेशन अनाउंस हो रहे हैं तो मेरे ख्याल से वो चीज़ें मिस कर गए कि यार इसको कैसे पता चला कि हम जो थे।
हाँ क्योंकि ये तो वो चीज़ है जो कि रूम्स के अंदर हुई है अपने अपने, तो इसको कैसे पता कि ईशा को सेव कर रही थी उसको वो कर रहा था, तो वो है।
हाँ। हाँ। लेकिन ये लेकिन हर घर वाला जानता है कि मुनव्वर जो है ना दिमागी तौर पर बहुत शार्प है तो उसको अंदाज़ा हो जाता है।
हम्म।
तो शायद वो बेनिफिट ऑफ डाउट होता है कि यार चलो यार इतना इंटेलिजेंट बंदा है शायद इसने आइडिया लगा लिया होगा लेकिन इतना कोई नहीं सोच रहा होगा कि यार Archive Room में इतनी बड़ी सहूलत सबके पास मौजूद है।
बिल्कुल। तो खैर पहले सबसे पहले तो मैं क्रेडिट लूँगा और मैं अपने खबरी को भी क्रेडिट दूंगा कि कल ही बता दिया था भाई ये एलिमिनेशन, सारे नाम ले लिए थे, सिर्फ उसके अंदर मेरे ख्याल से मैंने सोनिया का नाम नहीं लिया था।
बिल्कुल ऐसा ही है। हम्म। सोनिया का नाम नहीं लिया था। हाँ।
अच्छा खैर वो ऐसे ही मैंने बोला आप लोग भी कुछ गैस करो।
खबरी इनके छोड़े हुए वहाँ पर उन्होंने बिग बॉस के अंदर तो शाहरुख को आइडिया हो जाता है।
ये हर जगह खबरी हैं, खबरी बहुत सारी न्यूज़ आ जाती है।
हाँ। हाँ।
तो ये थी शफलिंग वाली भी आ गई थी, मैंने शफलिंग वाली बताया था कि भाई ये शफल होगा और अभिषेक जाएगा दिल, दिल वाले घर में, मुनव्वर जाएगा दम, दिमाग वाले में, तो ये वाली पहली भी चीज़ हो गई थी। तो हमने देख लिया शफलिंग वफलिंग सब चीज़ हो गई है।
हम्म।
खैर एपिसोड स्टार्ट होता है और <laughs> अभिषेक रो रहा, अभिषेक रो रहा।
यार बहुत ही
मुझे मुझे लगा कि यार हर्ट हो रहा है कि यार कोई बात नहीं कर रहा उससे, वो किस चीज़ पे
हम्म। बहुत लेम रीज़न और ऐसा रीज़न जो आप सोच भी नहीं सकते। क्या रीज़न दिया है ये?
यार भाई वो गर्लफ्रेंड भी नहीं है, वो नहीं है, वो रिलेशनशिप नहीं है, वो वाइफ नहीं है, गर्लफ्रेंड नहीं है, वो कोई मुनव्वर से पैर लगा के बैठी हुई कि पैर लग रहा है उसका,
पता नहीं क्या है। उसने ये नोटिस कर लिया यार कि वो पैर लगा के बैठी हुई तो करके दिखा रहे कितना मतलब क्लोजली ऑब्जर्व किया क्या ये क्या सच्चा प्यार है ये ये दीवानगी है ये पागलपन है क्या है?
और इतना मतलब एग्रेसिव होके उसका हाथ मोड़ रहा है चीज़ के।
यार वो सच में फिजिकल होता होगा उसने क्या होगा ये सच
वो देखिए हमें तो पहले ही पता चल गया था कि भाई होता है और हुआ होगा जिस तरीके से वो बंदा है, उसका हाथ मोड़ा।
जिस तरह से पकड़ा है उसको हाथ पकड़ा है भाई।
ऑब्वियस ईशा की शक्ल देखने वाली वो डर गई थी बेचारी।
हम्म बैठो।
ये बैठो तो मुझे समझ नहीं आता, तो ईशा का भी, ईशा का भी मुझे समझ नहीं आता कि भाई
वो लायक है ईशा लायक है जलालत के क्योंकि जब वो नहीं समझ पा रही तो क्या करें?
भाई उसको शटअप कॉल दो यार, बोलो कि तुम नहीं हो मेरे बॉयफ्रेंड, क्यों तुम ऐसे रिएक्ट कर रहे हो, खुद घुस भी रही है।
जा जा के बैठती क्यों है उसके पास? नहीं चल दोनों को नहीं चल रहा भाई दोनों को नहीं चल रहा या फिर मुझे लग रहा है कि इनको पता है कि फुटेज इसी से मिलेगी इसी पर्टिकुलर टॉपिक से तो वो यही कर रहे हैं। जब कुछ करने को नहीं होता ना तो ये अपने आपसी चीज़ों को लेके आते हैं ताकि फुटेज मिल जाए।
ये तो ये मैं सोच रहा हूँ कि ये जो बेड शेयर करेंगे दिल वाले घर के अंदर, ये और भाई तीन ही बेड हैं, तीन ही बेड हैं, दो कपल कर रहे हैं वो ऑब्वियसली ये तो नहीं होगा ना कि विकी बोलेगा नहीं तो अंकिता के साथ सो जा।
नहीं करेंगे शेयर करेंगे। ओ। <laughs>
ऐसा तो होगा नहीं।
जैसे हालात चल रहे हैं ना विकी के और अंकिता के।
मुझे लगा यही हो रहा होगा, नील जो है ना वो अंकिता के साथ और विकी जो है ना वो ईशा के साथ और अभिषेक जो है ना अक्षय के साथ, ऐसे होगा ताकि ताकि इनको दूर रखा जाए।
अबे यार। ये ये बिग बॉस नहीं रहेगा कि कुछ और ये हो जाएगा?
मतलब ये नहीं कि कुछ गलत करें, इसलिए ताकि वो <laughs> बिग बॉस ने बनाया है ये दिल वाला घर है ना, वो इतना उसको फूल वूल लगाया, बनाई माहौल बना के रखा है कि हो टू हॉट टू हैंडल।
टू हॉट टू हैंडल हो जाएगा ये। ऐसा हो जाएगा कुछ। हाँ। माहौल बना के रखा है। हाँ।
तो ये चक्कर चल रहा है, अब देखना है कि होता क्या है।
अच्छा लास्ट में जैसे अब विकी और अंकिता की बात छेड़ी गई है तो जब विकी सना से बात कर रहे होते हैं सना का भी एक फड्डा जिसके बारे में बात करते हैं तो अंकिता का फिर वही चेहरा देखने वाला था। भाई अंकिता से जो है ना हज़म नहीं हो रहा कि विकी किसी और के पास रहे क्योंकि उसको लग रहा है कि विकी उसे इग्नोर कर रहा है। हर किसी के पास है विकी मेरे पास ही नहीं और मुझे ऐसा लगता है कि विकी की गेम बहुत स्ट्रांग है बहुत अच्छा खेल रहा है आग भी लगा रहा है लेकिन अगर विकी हारा ना तो उसकी एक वजह ये होगी कि अंकिता की मिस्टेक की वजह से विकी हारेगा।
हम्म। यार वो भी, वो तो है ही, लेकिन मुझे लग रहा है कि पहले मुझे लगता था कि विकी है ही ऐसा बंदा, वो जो है ना मतलब सबसे घुल मिल रहा है, लेकिन अब उसकी जो चालाकियाँ बहुत विजिबल हो गई हैं।
हाँ। कैसी चालाकी है यार।
वो सना के साथ वो कह रहा है कि ये बोलो बोलो अपॉलोजी अपॉलोजी करवाओ, ओ
सॉरी बोलो सॉरी बोले। और गोंगो ही सर अबे इतनी बड़ी लॉयर तो तूने बड़े बड़े केस लड़े हैं क्रिमिनल लॉयर है पता नहीं कौन कौन से उसने केस लड़े हैं इतना दिमाग नहीं चल रहा कि एक बंदा बहका के चला गया बोलती हाँ मुझे सॉरी बोलो।
उसको फौरन बोल दिया उसने भाई कि बिग बॉस का कैमरा भी विकी को फॉलो कर रहा है, कह रहा है भाई देखो इसने कर दिया अपना काम।
विकी भैया भाई विकी भैया।
और वो बिल्कुल अब मुझे वो यार कितना क्लेवर। अब अब लेकिन बताएं अगर ये ऐसी चीज़ें करेगा ना जो कि बहुत प्रोमिनेंट होंगी कि पता चल रहा होगा कि यार ये चालाकी बर्थडे करवाने वाली वो चीज़ कर रहा है, वो उसकी जो अभी तक एक मैं उसके फेवर में था, चलो मुझे होगा कि नहीं यार ये भी गलत कर रहा है, मतलब जानबूझ के बर्थडे ना कराओ।
हम्म। हाँ। हम्म।
वो अच्छा है कि आप सबसे घुल मिल के रहो और आप सबकी साइड लो, हर चीज़ करो, लेकिन वो तीली लगाने वाले काम ना नहीं करने चाहिए।
आप वो देख लो कि फड्डा जहाँ हो रहा होता है तो वो होने देता है। जैसे मुनव्वर ने बोला कि मैं हर घर में जा जाके उनको सेपरेटली टास्क बताऊंगा।
हाँ।
अंकिता ने आके उसको बोला विकी को कि भाई ये लोग अभी फड्डा डाल रहे हैं, वो बोल रहा है बेचारा कि अलग अलग रूम में करो, तो क्या कहता है होने दे होने दे चलने दे अभी रुक जा होने दे।
हाँ।
फिर मुनव्वर आके बोलता है कि भाई आप मेरी साइड नहीं रहोगे ना तो मुझसे एक्सपेक्ट नहीं करना कि मैं भी आपकी साइड रहूँगा, तो वो सीधा होता है।
हम्म। हाँ। सीधी जो बात है।
और फिर जो है वो सबको टास्क बताया जाता है, उसमें भी अलग फड्डा है।
विक्की और मुनव्वर टक्कर के हैं वैसे, आपस की बात है, बहुत टक्कर के हैं।
बहुत स्ट्रॉन्ग है भाई ये, ये सारे जो स्ट्रॉन्ग प्लेयर है अभी तो चलो बहुत सारे लोग हैं तो अभी टकरा नहीं रहे इतना, लेकिन जब भी आमने सामने होंगे
मैं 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 चाहूँगा विक्की और मुनव्वर है ना वो फाइनलिस्ट हों, दो फाइनलिस्ट हों।
सुनने वाला होगा। बिल्कुल बिल्कुल यार मज़ा आ जाएगा।
ओहो यार दोनों टक्कर के, सीधी सी बात है।
हम्म।
जिस तरीके से खेल मुनव्वर चुप चुप रह के वो चीज़ कर रहा होता है, विक्की बोल बोल के कर रहा होता है, तो वो बड़ा अलग गेम है इन लोगों का।
वो बोल बोल के कर रहा होता है। हाँ।
अब जैसे इस कॉन्ट्रास्ट की बात करते हैं, वैसे वही वाली कॉन्ट्रास्ट की बात करते हैं कि दो कपल अगर आप ले लो, ईशा अभिषेक, विक्की और वो, तो वहाँ पे अंकिता कहती है कि मुझे टाइम दो, हर चीज़ को मेरे साथ रहो। यहाँ पे उल्टा है, लड़की दूर है, लड़का कहता है कि अभिषेक के मेरे पास टाइम दो, मेरे साथ रहो।
हाँ।
वो कहता है कि उसको बैठे हुए बाबू भैया को कि यार मैं होता है कि जब मैं उदास हूँ ना तो ये भी खुश ना हो।
ये बहुत ही लेम रीज़न था।
ओह गॉड ब्रो।
इसका दिमाग कहीं और ही जा रहा है मतलब आप तो ये चाहो ना कि यार मेरा पार्टनर चलो मैं दुखी हूँ मेरा पार्टनर हर हाल में खुश रहे। नहीं वो भी दुखी रहे ये कैसा प्यार है?
मैं सैड हूँ तो वो सैड हो, मैं वॉशरूम जाऊँ तो उसको भी वॉशरूम आए, मैं खाना खाऊँ तो उसको खाना है, मुझे नींद आए तो उसको भी नींद आए, ऐसा ही होना चाहिए।
कैसी है ये मोहब्बत? तुम भी वॉशरूम जाए। मैं चिल्लाऊँ तो तुम भी चिल्लाओ।
ये
मैं मैं पैर मारूँ वो भी पैर मारे।
वो होता है ना कि गोली गोली मुझे ले गए दर्द तुम्हें हो, ठीक है, प्यार मुझे हो दिल तुम्हारा टूटे।
भाई ये बहुत ही क्रेजी वो रिंकू ने बोला ना जब बैठे हुए थे ये लोग अनुराग ने जो है वो थोड़ा सा गलत समझ लिया कि भाई तू छोड़ दे उसको और कैसा प्यार है तेरा ये।
हम्म।
तो रिंकू ने बताया भाई तू गलत समझ रहा है अनुराग इनका प्यार एक नेक्स्ट लेवल पे चल रहा है हमारे बस की बात नहीं तू छोड़ दे इसको।
हम्म। हम्म बिल्कुल। तो ये ये अजीब है, मुझे लग रहा है अब आहिस्ता आहिस्ता ना सबकी थोड़ी बहुत ना वो आप दिख रहा है कि जो बॉन्डिंग शुरू में थी वो वीक होती जा रही है। जैसे अगर आप देखो तो खानजादी सोनिया का भी बीच में हमें लगा कि एक तो टूट रहा है, लेकिन सोनिया ने बचाया थोड़ा सा कि नहीं, लेकिन एंड में मान भी गई चलो खानजादी को कह दो।
हम्म। बचाया। हम्म।
खानजादी ने भी शुरू में सोनिया को बचाया कि नहीं उसे नहीं एलिमिनेट करो, फिर एंड में मान गई कि सोनिया को एलिमिनेट करो।
हाँ।
जब वो सना जब ग्रुपिंग हो जाती है सारी ये हाउस रीशफल हो जाते हैं तो सना बैठी भी थी ना तहलका भाई के बोल रही है कि ये एक तो ये अनुराग को बोल के कि एक तो ये हमारे पीछे पीछे दम में भी आ गया। वैसे तो तहलका भाई यूट्यूबर कम्युनिटी कि भाई नहीं हम ये कहें वो कहें, वहाँ पे उसको डिफेंड नहीं कर रहे वो कि नहीं ऐसे कैसे यार वो हमारा बंदा है, ये है वो है, वो कह रहे हैं वो बिग बॉस ने किया ना वो तो।
भाई किसी ने अभी बीच में बिल्कुल सही कहा था कि तहलका भाई जो है ना पीठ पीछे अब जो मुनव्वर ने मुशायरे में कहा था कि पीठ पीछे उछलता है बंदा सामने आता है तो फट जाती है डर जाता है बंदा।
हम्म हम्म।
अभी जो फड्डा हुआ है ऐश्वर्या नील और इसके दरमियान तहलका तहलका धमकियाँ लगा रहा था कि भाई तुमने तीन दफ़ा ये पता नहीं क्या मंतक थी तीन दफ़ा अगर गंदी कोई बात की मुझसे आप पहली दफ़ा कर चुकी है दो दफ़ा करके तो मैं फट जाऊँगा।
हाँ। हाँ हाँ।
नील ने ग्लास ले ली उसकी मेरी बीवी को तूने धमकी दी ना चुप हो गया।
तो तहलका भाई डर जाते हैं यार, तहलका भाई सिर्फ वो नाम का तहलका है।
क्या तहलका यार ये?
<laughs> वो डर जाता है,
शुरू में ऐसे भरम और फिर एंड में बिगी बिल्ली।
वो डर जाते हैं, उन्हें नहीं समझ आता मैं क्या करूँ।
तहलका को क्या हो जाता है ये? तहलका कहाँ जाता है?
आप ये लिख के रख लें कि एक यूट्यूबर ये तीनों है ना, इनके बीच में भी ये फड्डा होना है और बहुत गंदा फड्डा होना है और ऐसा कि तीनों
हाँ। यही होगा।
ये वाला चक्कर है।
हाँ।
आहिस्ता अभी नहीं, आहिस्ता आहिस्ता ऑब्वियसली जब प्रोग्रेस करेगा इनके बीच में फड्डा होना है, क्योंकि ये तीनों जो है ना सिर्फ वो बने हुए हैं कि हाँ साथ साथ, लेकिन कोई चीज़ आएगी ना तो वो बिखरेंगे बिखरेंगे और ये जल्द आएगी,
हम्म। बिखरेंगे। हाँ। अब जिस तरह से बिग बॉस की हिट लिस्ट में विक्की भैया हमेशा सार्केज्म का हमेशा शिकार रहते हैं विक्की भैया, और नहीं कह रहे होते हैं बिग बॉस विक्की भैया ताली नहीं बजाएंगे। अनुराग भी जो है ना बिग बॉस की हिट लिस्ट में आ चुका है। आज भी देखें अनुराग को बहुत सारे डायलॉग पड़े, विक्की को बहुत सारे डायलॉग पड़े। तो अब अनुराग ने जो ये हरकत की थी कंटेंट क्रिएटर वर्सेस टीवी, ये इनका आखिर तक पीछा नहीं छोड़ने वाला, बिग बॉस ने नहीं छोड़ना।
ये छोड़ेगा भाई वही बात है ना, जैसे विक्की ने ना वो बिग बॉस बनने की कोशिश कर रहा था, स्क्रिप्ट बना रहा था और ऐसे कर रहा था, एडिटर्स को वो कह रहे हैं, बोल रहा था कि ये करो ऐसे आपको एडिटर्स कंटेंट मिल कंटेंट दे रहा हूँ, तो वो उन्होंने विक्की की लेना शुरू कर दिया।
स्क्रिप्ट बना रहा था, फंस गया। कंटेंट दे रहा हूँ मैं।
अनुराग ने जो है ना बिग बॉस से डायरेक्ट पंगा लिया, बोला कि भाई आप बायस हो रहे हो, ऐसे हो रहे हो और आप उनको ही कर रहे हो, ये कर रहे हो, वो कर रहे हो, तो बिग बॉस ने बोला बेटा ठीक है ये ले, तुझे मैं स्क्रीन टाइम देता हूँ।
हाँ बाय सो
तो ऑब्वियसली जो बिग बॉस से पंगा लेगा वो तो फिर होगा ना।
हम्म। नवेद जो है वो उनका भी आज थोड़ा सा एक पार्ट हमें देखने को मिला, इमोशनल हुए और वो कह रहे थे कि यार अगर मैं रोऊंगा ना, विकी के सामने कह रहे थे, तो ऐसा ना हो कि ये मेरे अगेंस्ट चला जाए।
हम्म।
विकी क्या कहता है कि नहीं नहीं ये तुम्हारे अगेंस्ट क्यों जाएगा, ये तो हर कोई रोता है, कोई ऐसी बात नहीं है। और वही चीज़ नॉमिनेट करते वक्त विकी कितना मतलब टू फेज्ड है, सही बोला नावेद ने कि ये जो मेरी रोना है ना, इमोशनल जो मैं हुआ था, ये मेरे अगेंस्ट जाएगा।
हाँ।
और विकी ने ये बोला क्योंकि नावेद को है ना अपना घर याद आ रहा है, बहुत रो रहा है, तो मैं उसको नॉमिनेट करता हूँ।
यार मेरे ख्याल से देखो अब उनके पास भी ना लिमिटेशंस थी, जब दिल वाले पे आई ना तो वो कहते हैं कि इनमें से खाली दो को बचाना है।
हाँ। हम्म। हम्म।
ऑब्वियसली अब चार लोग ऐसे हैं जो कि दिल वाले घर में से हैं, तो वो जो सामने है तो वो बचाएगा उनको ही ना, बनता है।
हम्म। बनता है, बनता है, लेकिन यार आप रीज़न वही दे रहे हो उस, हाँ।
रीज़न गलत दे रहा था वो, क्योंकि एलिमिनेट उसने नहीं किया नावेद को, वो दम वालों ने किया है, तो उसको कोई रीज़न देना ही नहीं चाहिए था कि नावेद को मैंने इसलिए नहीं किया।
बिल्कुल।
बोलता भाई उनके हमें लग रहा है कि यार ये दो हमारे घर में से इनको सेव होना चाहिए, तो हम दो इनको बचा रहे हैं।
हाँ। हम्म। जिस रीज़न से आप इसको कंसोल करोगे यार कोई बात नहीं, सबको रोना वोना कुछ नहीं होता, उसी रीज़न को आप बेस बना के बिग बॉस को बोल रहे हो क्योंकि उसको घर की याद आ रही है।
बिल्कुल बिल्कुल, वो रीज़न गलत थी, लेकिन मेरे ख्याल से ऑब्वियसली अगर उनको पावर दम वालों की जगह अगर दिल वालों से स्टार्ट किया जाता तो अलग ही नॉमिनेशंस होती, ये होते ही ना मेरे ख्याल से ऐश्वर्या नील, अभिषेक, ईशा चारों ही ना होते, नवेद भी शायद ना होते, मुनव्वर भी शायद ना होते, वो अलग ही शायद दम वाले ज़्यादातर नॉमिनेट हुए हुए होते।
हम्म। हम्म।
लेकिन जब उनके ऊपर आई, उनके पास लिमिटेशन थी, तो फिर क्या कर सकते हैं, उनके पास भी ज़्यादा खुला हैंड था नहीं।
हम्म। अच्छा, अब एक चीज़ देखने में आई कि जब से सना हमारी लॉयर नॉमिनेट हुई है सबकी तरफ से, तो वो अब ज़्यादा खुल्लम खुल्ला जो है वो आ चुकी है प्रोटेस्ट पर, उनकी आवाज़ भी निकलने लगी है। मुनव्वर के मुताबिक उनकी आवाज़ निकल नहीं रही है, लेकिन पता नहीं फिर भी वो चीख और चिल्ला रही है कि भाई गलत हो रहा है, और खानजादी से टक्कर है, मुनव्वर से थोड़ी जेलसी है, और ये सारा पंगा क्रिएट हो रहा है अब।
हम्म। हाँ ये सना को जो है ना पता है कि अभी जो भी एलिमिनेशन में है सबसे वीक वो हैं, ठीक है, और उनको डर है कि वो निकलेंगे, जो कि प्रॉब्ली मुझे भी लगता है कि वही निकल रही होंगी।
बिल्कुल ऐसा है। हम्म। हम्म।
तो अब उनके अंदर ना वो एक है फायर, एक ऑब्वियसली वो ही है कि यार उनको गुस्सा भी है, उनको एक जो है ना काम भी मैंने सारे किए हैं, तो वो एक एग्रेशन उनके अंदर भी एक डेवलप हो गया है।
ये भी कि काम भी मैंने सारे किए हैं और फिर भी मैं निकल रही हूँ।
अब वो फट रही हैं, कोई भी उनसे कोई चीज़ करेगा ना वो होगा। तो जब भी वो इतना उन्होंने इशू को क्रिएट भी किया और विकी की बातों में भी आ रही हूँ कि अभी वो दिमाग से ना बिल्कुल सोच नहीं रही हैं, वो जज्बात में आई हुई हैं।
हम्म, जज्बात में।
तो ये वाला चक्कर है जिसकी वजह से वो फटे अभी और होंगे इनके,
हम्म, हाँ, तो वो खानजादी से लड़ते लड़ते जो है वो फिर फैमिली पे चले गए। इस पर मुनव्वर भी कुछ बीच में कूदा कि भाई आप फैमिली पे क्यों पहुँच रहे हो।
जो गलत था। हम्म। सबने बोला, अंकिता ने भी बोला,
खानजादी भी जो है ना अभिषेक का दूसरा एक फीमेल वर्जन है जो कि प्रोवोक करने में माहिर है। अब वो कह रही थी कि उसको बोलो मुझसे माफ़ी मांगे, तो वो डांस कर रही थी हाथ जोड़ जोड़ के, तो आप कितना मतलब प्रोवोक कर रहे हो।
खानजादी, हाँ हाथ जोड़ के, हाँ जो वो डांस कर रही थी ना हाथ जोड़ जोड़ के पीछे, तो मुझे पता नहीं क्यों खानजादी में ना कटरीना कटरीना सी दिखी जब वो पीछे गेट के पास खड़ी हुई है, मुझे ऐसा लगा पता नहीं क्यों लगी थोड़ी सी, मुझे लगा कि लुक लाइक, हाँ कि यार वो खानजादी जो है ना वो कटरीना जैसी मुझे लगी।
अच्छा। हाँ, एक एक साइड कट से लगा होगा।
मैंने कहा यार काश ये होती।
<laughs> तो तो सलमान भाई का जो था वो फिर रुके लगा था।
सलमान भाई क्यों, विक्की भाई सबसे पहले होते हैं उनके, विक्की विक्की विक्की।
ओ विक्की वर्ड प्ले कर रहे हैं शाहरुख भाई।
तो खैर फड्डे जो है ना वो बढ़ते जा रहे हैं और अरुण भाई भी डरना शुरू हो गए हैं, जैसे वो अभिषेक और ईशा वाले मामले के बाद में वो भी डरते बोलते कल को मेरा पैर तोड़ देगा, उसका गला तोड़ देगा, उसका मुंह तोड़ देगा।
नो।
<laughs> तो वो भी डर गए हैं क्योंकि फड्डे तो रोज़ बरोज़ कोई दिन ऐसा नहीं गुजरता इसमें फड्डा ना हो।
हाँ। हम्म।
तो अब ये देखना है, अभी तो असल चीज़ जो है जो कि आप कहते हैं सबसे ज़्यादा जो फड्डे होते हैं वो खाने खाने से रिलेटेड, किचन से रिलेटेड होते हैं। और हमने प्रोमो से देखा कि भाई बिग बॉस एक नया ही नया ही ले आते हैं, बोलते हैं भाई कि हर जो है ना वो घर को टाइम मिल तीन घंटे के लिए हर टाइम खुलेगा और हर घर ने अपना अपना खाना अपने वालों के लिए ख़ुद बनाना है।
तबाही होने वाली है भाई। घर को। हाँ।
तो उसमें भी ना हम देख रहे हैं कि गैस बंद कर देते हैं, टाइम पूरा हो जाता है तो माइक्रोवेव बंद हो जाएगा, तो ये बड़ी फन भी होगा और ये कि इस पर फड्डे भी और होंगे आधा।
बहुत फन है। आ, अं, अंदरूनी फड्डे होंगे पता है, क्योंकि आप अपने घर के आप जिम्मेदार हो, और अगर आप में कोई अच्छा कुक नहीं है, कोई अच्छी स्ट्रेटेजी, कोई फास्ट कुक नहीं है, तो खाना नहीं बनेगा।
हाँ। हम्म। हम्म।
जब खाना नहीं बनता, भूख से बंदा बेहाल होता है ना, फिर फड्डा और बुरा होता है।
बिल्कुल। बिल्कुल, तो ये कह रहा हूँ आहिस्ता आहिस्ता जो है ना मेरे ख्याल से ट्रैक पे वापसी चीज़ें आ रही हैं और बिग बॉस अब जो है ना वो सब रफ्तार पकड़ेंगे, सब जो है ना अपने गेम अब दिखाएंगे, क्योंकि यहाँ पे वही है जो गेम नहीं दिखाएगा वो फिर जैसे सलमान भाई ने बोला
हम्म। नहीं यार, मानना पड़ेगा कि बिग बॉस की स्ट्रेटेजी एक हफ्ता पूरा स्टडी किया है सब लोगों को, उसके बाद जो है वो पलटी।
जो बात है उन्होंने खुद ही रीशफलिंग है, उन्होंने बोला मैं अब वही मैं कह रहा हूँ ना, पहले उन्होंने चीज़ें रिवील नहीं की, उन्हें पता था क्या ये गलत जो अपनी मर्जी से गए ना ये सारे गलत हैं।
हम्म। पहले अपने असली रूप दिखाने दो, फिर बिग बॉस अपना रूप दिखाएगा जो उसने दिखाया।
हाँ। हाँ, तो ये सारी चीज़ें जो बड़ी हुई है ना, मुझे असल में अब ये भी देखना है टेलीफोन वाला जो दम के अंदर है कि सिर्फ बात करना ही है या कुछ और भी होगा, उनके इसके अंदर भी ऑब्वियसली मुझे लग रहा है कि वो टास्क जो है ना दम वालों को देंगे कि आप दम दिखाओ या कुछ चीज़ करो ताकि लोगों को बाहर को आवाज़ भी ना आए।
हम्म। हम्म। अभी फुली रिवील नहीं हुआ है टेलीफोन, हमें लगता है ऐसा।
हाँ, टेलीफोन से बात हुई लेकिन उसमें भी अभी चीज़ें रिवील होनी है। अभी दिल वालों को भी देखना है कि दिल में ऐसी चीज़ ऑब्वियसली उसमें भी कोई चीज़ होगी, वरना अभी तक उनको कोई ऐसी पावर नहीं दी गई।
हम्म। जैसे देखिए दिल, दिल वालों का जो अभी तक जो एक चीज़ रिवील हुई है वो थेरेपी रूम है।
वो मेरे ख्याल से दिल वालों का तो नहीं है, वो तो वैसी थेरेपी रूम है, पता नहीं मुझे नहीं पता, शायद शायद अगर सब उनके मैं गई तो सिर्फ अंकिता है, मेरे ख्याल से अंकिता का थेरेपी रूम है, वो दिल वालों का भी नहीं है।
अच्छा। मे बी। हाँ। हाँ। अच्छा।
वो बिग बॉस ने बोला मेरी फेवरेट्स, तो कन्फेशन रूम है मनारा मुनव्वर के लिए और और थेरेपी रूम है अंकिता के लिए।
हाँ। हम्म। ये ऐसे सीक्रेट रूम होता है ना, तो उसको देख के बड़ा बंदा एंजॉय करता है। अच्छा यार ये भी अंदर से निकला है, ये भी हो रहा है, अच्छा ये भी कुछ है।
हम्म।
तो ये इस बार का जो सेगमेंट और इस बार का पूरा जो प्लान है bigg boss 17 का, मान गए भाई, मतलब बहुत entertaining है।
बिल्कुल। अभी तो डे नाइन है, अभी तो आप पता नहीं कितने नाइन्टी सिक्स नाइन्टी पता नहीं फाइव, बहुत सारे दिन रहते हैं।
कितने दिन बाकी है, क्या क्या हंगामे होंगे, क्या क्या एंटरटेनमेंट के जादू और बारिशें होंगी, देखने वाला पूरा सीन है।
बिल्कुल बिल्कुल, तो ये सारी चीज़ें तो हैं और आहिस्ता आहिस्ता अभी सब फटेंगे।
तो दोस्तों ये था हमारा आज का रिव्यू, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। हमारे यूट्यूब चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। आपसे फिर मुलाकात होगी। Bye bye.